प्रभु यीशु के सामर्थी नाम में प्यारो, आज की इस how to be victorious, विजेता कैसे बने, इस सीरीज के तीसरे भाग में आप सभी का स्वागत है। प्यारो, आज हम जो विषय पर सीखने जा रहे हैं वो है तिरस्कार से तारीफ तक। हमारा परमेश्वर हमें तिरस्कार से तारीफ तक ले जाने वाला परमेश्वर है, अनादर से आदर तक ले जाने वाला परमेश्वर है। हालेलुया। आइए आज के इस विषय को हम सीखें, उससे पहले हम दुआ में जाए, परमेश्वर की सहायता मांगे। आइए प्रार्थना करें। परमेश्वर, हम यीशु मसीह के सामर्थी नाम में आपके चरणों में आते हैं। प्रभु, जो आज विषय पर हम सीखने जा रहे हैं, हमारी प्रार्थना है हम सभी के साथ आप बात कीजिए प्रभु। आज हमें प्रोत्साहित करें प्रभु कि आज आप हमारे अनादर को, अपमान को आदर में, तिरस्कार को तारीफ में बदलने जा रहे हैं प्रभु। आज इन बातों पर हम विश्वास करें और हमारे जीवन में ये देख पाए परमेश्वर, यीशु मसीह के नाम से यह अनुग्रह हम पर होने दीजिए। आपकी बातों को समझने के लिए हमें सहायता प्रदान करें, समझाने के लिए मेरी सहायता करें प्यारे पिता, यीशु मसीह के नाम से मैं मांगता हूँ, आमीन, आमीन। प्यारो, आज के विषय में हम आगे बढ़े उससे पहले अभी तक जो हम सीख गए, एक थोड़ी मिनट लेकर हम उसे रिवाइज करना चाहते हैं। सबसे पहली बात पहले भाग में जो हमने सीखी थी वो थी हमारे मन को हमें कच्चा नहीं होने देना है। हमने देखा था Goliath को देखकर, साढ़े नौ फीट के Goliath को देखकर साउल और इजरायली लोगों के मन कच्चे हो गए थे, लेकिन दाऊद था जिसने अपने मन को कच्चा, कमजोर नहीं होने दिया। दूसरा जो भाग था उसमें हमने देखा था यह गलती कभी ना करना। एक गलती के विषय में हमने देखा था, वो गलती ये थी, साउल राजा ने सबसे बड़ी गलती ये की थी कि सहायता मांगने के लिए वो परमेश्वर के पास नहीं गया था। हमने सीखा था हमारे जीवन के युद्धों में हमें जरूरी है कि हम प्रभु के चरणों में जाएं और परमेश्वर की सहायता मांगे। हमने देखा था लास्ट टाइम की बड़ी-बड़ी लड़ाइयों में साउल राजा पहले विजयी होता था, लेकिन ये Goliath के साथ की जो लड़ाई थी उसमें वो बेबस था, लाचार था, क्योंकि उसने परमेश्वर की सहायता नहीं मांगी थी। प्यारो, हमने अपना आपसे प्रश्न पूछा था, क्या हम हमारे जीवन के युद्धों में, युद्ध के समय सबसे पहले प्रभु के पास जाते हैं, प्रभु की सहायता मांगते हैं, या साउल ने जो गलती की वो हम करते हैं? प्यारो, हमने कुछ लोगों के विषय में सीखा था जिन्होंने अपने जीवन के युद्धों में से परमेश्वर को साइड में कर दिया, परमेश्वर को परमेश्वर की सहायता उन्होंने नहीं मांगी और उन्होंने बड़े गंभीर परिणामों को देखा। हमने देखा था ब्राजील के प्रेसिडेंट टैंक्रीडो के विषय में, जिन्होंने ये कहा कि अगर मुझे पाँच लाख वोट मिल जाए मुझे प्रभु की जरूरत नहीं है। पाँच लाख वोट मिले लेकिन वो प्रेसिडेंट नहीं बने। हमने देखा था मैरिलिन मनरो, प्रभु के दास बिल्ली ग्राहम उनके पास गए लेकिन उन्होंने मना कर दिया, मुझे परमेश्वर की सहायता की जरूरत नहीं है। और उसके सिर्फ एक सप्ताह के बाद उनकी डेथ हो गई ड्रग्स के ओवरडोज के कारण। वो खुद अपने युद्ध नहीं लड़ पाए क्योंकि उन्होंने परमेश्वर की सहायता नहीं मांगी। वैसे कई उदाहरण हमने देखे थे लास्ट टाइम, और हमने देखा था परमेश्वर से मुंह मोड़ने की गलती बहुत ही गंभीर परिणाम ला सकती है। और प्यारो, इन दो विषयों को हमने अभी तक देखा है। हम आज के विषय में जाए उससे पहले फिर से हम आपको कहना चाहते हैं प्यारो, ये हमारी प्रेयर हेल्पलाइन है। अगर आपकी कोई भी ज़रूरत है, आपके जीवन में कोई भी परेशानी है, कोई भी तकलीफ है, आपके जीवन के युद्धों में प्रार्थना के द्वारा प्यारो हम आपकी सहायता करना चाहते हैं। प्लीज़ आप कमेंट में आपकी रिक्वेस्ट मत लिखिए, आप ये फ़ोन नंबर पर फ़ोन करिए, कॉल कीजिए, हम आपके लिए ज़रूर दुआ करेंगे प्यारो। आइए आज के विषय में प्यारो हम आगे बढ़े। हाउ टू बी विक्टोरियस, विजेता कैसे बने, इस सीरीज का तीसरा भाग, इसका जो शीर्षक है, आज जो हम सीखने जा रहे हैं ये विषय है तिरस्कार से तारीफ तक। हालेलुया। हम विश्वास करते हैं प्यारो, प्रभु आपके अपमानों को धोने जा रहा है, प्रभु आपके अनादर को आदर ने, आदर में बदलने जा रहा है। हमारा परमेश्वर वो है जो तिरस्कार को तारीफ में और अनादर को आदर में बदल देगा। हालेलुया। अगर विश्वास करते हो तो ऊंची आवाज में कहे आमीन। हालेलुया। हमारा परमेश्वर है प्यारो। God will turn your humiliation into honor. परमेश्वर आपके अपमान को सम्मान में बदलेंगे प्यारो। आज हम सीखेंगे कैसे ये संभव हो सकता है, कैसे ये मेरे जीवन में मैं देख सकूं, कैसे मैं देखूं कि परमेश्वर मेरे जीवन में जो तिरस्कार का मैंने अनुभव किया है उसको तारीफ में बदल दे। कैसे मैं मेरे जीवन में देखूं जो अनादर का, अपमान का अनुभव मैंने किया है उसे आदर में मैं बदलता हुआ कैसे देखूं, वो आज हम प्यारो देखने जा रहे जा रहे हैं। आइए इस आयत को हम मिलकर पढ़े प्यारो। दाऊद गोलियत से लड़ा और बड़ा विजय उसने पाया, लेकिन उससे पहले कई तिरस्कार और अपमान से, अनादर से होकर वो गुजरा था। पहला शमूएल अध्याय सत्रह और अट्ठाईस आयत हम मिलकर पढ़ना चाहते हैं।
जब दाऊद उन मनुष्य से बातें कर रहा था तब उसका बड़ा भाई एलियाब सुन रहा था और एलियाब दाऊद से बहुत क्रोधित होकर कहने लगा, तू यहाँ क्यों आया है और जंगल में उन थोड़ी सी भेड़ बकरियों को तू किसके पास छोड़ आया है? तेरा अभिमान और तेरे मन की बुराई मुझे मालूम है, तू तो लड़ाई देखने के लिए यहाँ आया है। यहाँ प्यारो दाऊद उसके पिता के कहने पर कुछ खाने की चीजों को लेकर जहां युद्ध हो रहा था छावनी में जाता है अपने भाइयों के पास, और वो खाने की चीजों को उन्हें देने के लिए उसके पिता के द्वारा उससे बोला गया था। और जब वो वहां जाता है उसके बड़े भाई एलियाब को वो मिलता है और दाऊद को वहां देखकर उसका बड़ा भाई गुस्से में आ जाता है, क्रोधित हो जाता है और वहां उसका अपमान करता है। अपमान करते हुए क्या कहता है, तू क्यों आया है, भेड़ों को किसके हवाले छोड़कर आया, तू लापरवाह है, तुझे भेड़ बकरियों की पड़ी नहीं है। आगे क्या कहता है, तेरा अभिमान और तेरे मन की बुराई मुझे मालूम है। उसकर, उसके ऊपर आरोप लगाता है, मुझे पता है तू अभिमानी है, तेरे मन में बुराई है, और क्यों आया है तू? तू तो लड़ाई देखने के लिए यहां आया है, सिर्फ टाइम पास के लिए, एंजॉयमेंट के लिए, तेरे मनोरंजन के लिए यहां आया है तू। तेरा यहां आना सिर्फ एक समय व्यर्थ, व्यर्थ बिताना है। प्यारो, ये दाऊद का जो बड़ा भाई, भाई था, दाऊद को तिरस्कृत कर देता है, अपमानित करता है, उसके ऊपर आरोप लगाता है, उसे बोलता है तुझे, तू लापरवाह है, तुझे भेड़ बकरियों की पड़ी नहीं है, सिर्फ टाइम पास करने के लिए तू यहाँ आया, आया है। प्यारो, दाऊद का भाई उसे तिरस्कृत करता है, अपमानित करता है। आइए एक और आयत को हम पढ़े, पहला शमूएल उसका सत्रहवां अध्याय और उसकी तैंतीसवीं आयत। पहला शमूएल उसका सत्रहवां अध्याय और उसकी तैंतीसवीं आयत हम मिलकर पढ़े। साउल ने दाऊद से कहा, तू जाकर उस पलिश्ती के विरुद्ध नहीं युद्ध कर सकता, क्योंकि तू तो लड़का ही है और वह लड़कपन से ही योद्धा है। जब दाऊद कहता है मैं उस पलिश्ती से, उस गोलियत से जाकर लड़ूंगा, उसे साउल के पास लाया जाता है। और जब उसे साउल के पास लाया जाता है, साउल खुद उसके ऊपर विश्वास नहीं करता और जो शब्द यहां पर इस्तेमाल करता है वो ये है, तू तो लड़का ही है, एकदम छोटा लड़का है, तेरी कोई काबिलियत नहीं है, तुझ में कोई ऐसा हुनर नहीं है, तुझ में कोई, तूने कोई ट्रेनिंग नहीं ली, ली है, तू वहां युद्ध में जाने के लिए, कहने का मतलब था साउल का कदेव योग्य नहीं है, तू एकदम छोटा लड़का है, तिरस्कृत कर दिया।
तू युद्ध नहीं कर सकता, तू लायक नहीं है, तू योग्य नहीं है। साउल भी दाऊद को देखकर प्यारो उसे तिरस्कृत कर देता है, अपमानित कर देता है, अनादर कर देता है। एक छोटा लड़का क्या करेगा, तू कुछ नहीं कर सकता। आइए एक और आयत को हम पढ़े, पहला शमूएल सोलहवां अध्याय और उसकी ग्यारहवीं आयत। दाऊद के पिता के विषय में यहां पर लिखा है, तब शमूएल ने यिशै से, मतलब दाऊद के पिता से कहा, क्या सब लड़के आ गए? वह बोला, नहीं, लहूरा मतलब सबसे छोटा तो रह गया और वह भेड़ बकरियों को चरा रहा है। यहां प्यारो ध्यान से इस बात को समझिए, परमेश्वर का बड़ा दास शमूएल वहां पर यिशै के घर पर, दाऊद के पिता के घर पर आ, आया है। इसके विषय में अगर आप पढ़े तो जब शमूएल वहां पर आया, लोग उसे देखकर कांपने लगे। इतना आदर और सम्मान शमूएल का था और इतना बड़ा दास यिशै के घर आता है और वहां यिशै ने इतनी भी तकलीफ नहीं ली कि वो दाऊद को उसके सामने उपस्थित करे। ये शमूएल जब घर पर आया, सब यिशै के लड़के वहां पर थे, क्योंकि यिशै को ये मन में था, भाई मेरे जो लड़के सैनिक है, सोल्जर है, उसमें से ही किसी को शमूएल चुनेगा। मेरे छोटे लड़के की कोई जरूरत यहां पर नहीं है, वो अयोग्य है। इसे खुद दाऊद का पिता खुद दाऊद को तिरस्कृत कर देता है। वो खुद मन में ये नहीं मानता कि दाऊद को यहां रहने की, उपस्थित रहने की जरूरत है। उसने खुद अपने छोटे बेटे को वहां बुलाया तक नहीं। प्यारो, दाऊद के खुद के पिता ने भी उसे तिरस्कृत कर दिया। सोचिए जरा, आपके घर में आपके पासवान आए हैं, बड़े परमेश्वर के दास आए, आपके पिता माता सब आपके भाई बहनों को वहां बिठाए और आपको घर से अगर आप बाहर हो बुलाने की भी तकलीफ ना ले तो उसका मतलब आप उनके लिए कोई वैल्यू नहीं रखते, आप आपको वो तिरस्कृत कर रहे, आपका अनादर कर रहे, उनको ज्यादा कोई फर्क, उनको लगता है कोई ज्यादा फर्क नहीं पड़ेगा मेरा वो बेटा यहां पर हो या ना हो। इससे खुद दाऊद का तिरस्कार कर देता। इवन शमूएल भी यिशै के बड़े जो बेटे थे उनको देखकर प्रभावित हो जाता है। उसे लगता है इसमें से ही कोई राजा होगा। छोटे बच्चे के विषय में वो भी नहीं सोचता था तब तक जब तक प्रभु ने उसे रोका नहीं तब तक। प्यारो, हमने देखा दाऊद के भाई ने उसका तिरस्कार किया, उसका अनादर किया। हमने देखा साउल ने दाऊद का अपमान किया, अनादर किया, तू तो छोटा लड़का है, तेरा काम नहीं है। हमने देखा उसका पिता इससे खुद उसका तिरस्कार करता है, अनादर करता है। शमूएल के आने पर इतनी भी तकलीफ नहीं लेता कि उसे बुलाए और उसके आगे बिठाए। उसके लिए उसका छोटा बेटा ज्यादा मायने नहीं रखता था, महत्व नहीं रखता था।
उसके खुद के पिता ने भी उसके उसको तिरस्कृत कर दिया। लेकिन प्यारो, परमेश्वर की दृष्टि दाऊद के ऊपर थी। हालेलुया। प्यारो, हम आपको कहना चाहते हैं, आपके जीवन में भी शायद आपने ऐसे अनादर को झेला होगा, अपमान को झेला होगा, आपको भी शायद तिरस्कृत किया गया होगा। शायद नौकरी के स्थल पर आपको कहा गया होगा आपका यहाँ कोई काम नहीं, आप ज्यादा कुछ नहीं कर पाओगे। शायद बिजनेस में आपको कहा गया होगा तो इसमें कुछ ज्यादा सफलता हासिल नहीं करेगा। शायद आपके परिवार के लोग हो सकते हैं जो आपको तिरस्कृत करते हो, अपमानित करते हो, आपको लगता है मेरे परिवार में ही मेरा आदर और सम्मान नहीं है। लेकिन हम आपको कहना चाहते हैं प्यारो, परमेश्वर हमारा खुदा तिरस्कार को तारीफ में बदलने की ताकत रखता है। प्यारो, हमारा परमेश्वर अनादर को आदर में, अपमान को सम्मान में बदलने की ताकत रखता है। हालेलुया। आज हम देखेंगे प्यारो, इस दाऊद को जिसका सबने तिरस्कार कर दिया, उसको ही परमेश्वर ने तारीफ दिलवाई। भरी सभा में लोगों के बीच में प्रभु ने उसे ऊंचा उठाया। प्यारो, ऐसे कई परमेश्वर के दास हैं जिनको तिरस्कृत किया गया, लेकिन प्रभु ने उनको उठाया। प्रभु के दास रेनहार्ड बोंके, जिसे जिनके विषय में कहा जाता है the Billy Graham of Africa, Africa के बिली ग्राहम, प्रभु ने इनको अद्भुत रीति से ऊंचा उठाया। और आप देख रहे हो कि जनसभा में कितनी भारी भीड़ रहती थी, लाखों की जनसंख्या में अफ्रीका में प्रभु ने उनका इस्तेमाल किया। लेकिन आपको पता है प्यारो, जब इनको प्रभु ने दर्शन दिया लगभग 12 साल की आयु में, प्रभु ने उनको कहा कि मैं तेरा अफ्रीका में इस्तेमाल करूंगा मेरी सेवकाई के लिए। वो अपने पापा घर आए उसकी वेट कर रहे थे कि कब मेरे पापा घर आए, मैं उनको बताऊं कि पिता मेरे परमेश्वर ने मुझे अगुवाई दी है, मुझे बोझ दिया है, मुझे बताया है कि मैं तेरा अफ्रीका में इस्तेमाल करूंगा। उनके पापा घर आए साइकिल लेकर, और जैसे ही साइकिल उन्होंने स्टैंड पर की, ये रेनहार्ड बोंके दौड़कर उनके पास गए, उत्साह से दौड़ते हुए उनके पास जाकर बताया, पापा प्रभु ने मुझे अफ्रीका के लिए चुना है। उनके पापा का क्या रिएक्शन था पता है? उन्होंने उन्हें प्रोत्साहित नहीं किया। उन्होंने कहा, मेरा अगला वारिस तू नहीं है, मैं प्रभु की सेवकाई कर रहा हूं, मेरे बाद मेरा बड़ा बेटा प्रभु की सेवकाई करेगा, तू नहीं। क्यों ऐसा कहा पता है? क्योंकि रेनहार्ड पहले से ही बहुत ही शरारती थे। कई बार उन्होंने चोरी की और पकड़े गए। जब उन्होंने परमेश्वर को अपना जीवन सौंपा, कोई भी उनके ऊपर विश्वास भी नहीं करता था, खुद उनकी मां भी नहीं।
और इसी कारण उनके पिता ने भी विश्वास नहीं किया कि प्रभु मेरे इस बच्चे को उठाकर अफ्रीका में इतने बड़े पैमाने पर इस्तेमाल कर सकते हैं। उनके भाई उनको, भाई बहन उनको क्या बुलाते थे पता है? जर्मन लैंग्वेज में उनको नूल किया जाता था, नूल कहा जाता था, नूल कहकर पुकारा जाता था। नूल का मतलब, मतलब है जीरो। उनके भाई बहन उनको जीरो कहकर बुलाते थे। इनको इनके भाई बहनों ने तिरस्कृत किया, उनके पापा ने तिरस्कृत किया, उनकी माँ खुद उनके ऊपर विश्वास नहीं करती थी, लेकिन प्रभु ने इनको, इनके अनादर को आदर में बदल दिया, तिरस्कार को तारीफ में बदल दिया और लाखों के लाखों लोगों के बीच परमेश्वर ने उनकी महिमा के लिए परमेश्वर ने उनके दास का इस्तेमाल किया। हालेलुया, हालेलुया। परम-, परमेश्वर के दास पास्टर बेनिन साहब, वो जब छोटे थे उनकी जीभ लड़खड़ाती थी, ढंग से बोल भी नहीं पाते थे। कई लोग उनकी मजाक उड़ाते थे, अनादर करते थे, तिरस्कृत करते थे, कोई सोच भी नहीं सकता था प्रभु इनका इतने बड़े पैमाने पर इस्तेमाल करेगा। लेकिन उन्हीं को प्रभु ने उठाया और आज लाखों की जनसंख्या में प्रभु उनका इस्तेमाल कर रहा, कर रहा है। हालेलुया। प्रभु वो परमेश्वर है जो हमारे तिरस्कार को तारीफ में बदलने की ताकत रखता है। लेकिन इसके लिए हमें क्या करना है? जो दाऊद ने किया वो हमें करना है। क्या किया दाऊद ने? बार बार अनादर और तिरस्कार होने के बावजूद भी दाऊद ने उससे अपने आप को निराश या कमजोर नहीं होने दिया। हालेलुया। प्यारो, हमें अपने आप को अनादर जब हो, हमारा अपमान हो, जब हमें तिरस्कृत किया जाए, जब हमें नीचा दिखाया तो गिराया जाए, तब अपने आप को संभालना है। हमें कहना है हमारा प्रभु ता-, तिर-, तिरस्कार को तारीफ में बदल देगा। आज भले मेरा अनादर हुआ, प्रभु मुझे आदर देगा। आज भले मेरा अपमान हुआ, प्रभु मुझे सम्मान देगा। हमें निराश नहीं होना है। अगर दाऊद निराश होकर बैठ गया होता, अगर रेनहार्ड बोंके निराश होकर बैठ गए होते, अगर पास्टर बेनिन साहब निराश होकर बैठ गए होते, तो उस ऊंचाई और तारीफ को, सम्मान को वो नहीं देख पाते जो प्रभु ने उनको दिया। हमें तिरस्कार जब हमारा हो, हमारा अपमान हो, जब हमारा अनादर हो, हमें निराश नहीं होना है। हाथ उठाकर कहे, प्रभु जब मेरा तिरस्कार हो, जब मेरा अपमान हो, जब मेरा अनादर हो, जब मेर-, मेरा, मुझे नीचा गिराया जाए, मैं निराश होने वाला नहीं हूं। आमीन, हालेलुया। अगर आज ये आपका डिसीजन है, प्रभु जरूर आपको उठाएगा। प्यारो, आपके युद्धों में प्रभु आपको सम्मान दिलाएगा। आमीन। प्यारो, लोग जब आपको नीचा दिखाते हैं, अपमान करते हैं, आपको नकारा जाता है, निकम्मा गिना जाता है, आपका मजाक बनाया जाता है, तब क्या दाऊद के समान आप दृढ़ रहते हो या निराश होकर बैठ जाते हो? आइए आज से खड़े हो जाए, चाहे किसी में किसी ने कुछ भी क्यों ना बोला हो आपके विरुद्ध, आज सब कुछ भुला दे और खड़े होकर के प्रभु मैं निराश होने वाला नहीं हूं। जिस दाऊद ने तिरस्कार को देखा वही दाऊद ने तारीफ को भी देखा। पहला शमूएल अध्याय 18, और आइए इस आयत को मिलकर पढ़े। जब दाऊद उस पलिश्ती को मारकर लौट आता था और वे सब लोग भी आ रहे थे, तब सब इजरायली नगरों से स्त्रियों ने निकलकर डफ और तीकों ने बजा तीकों ने बाजे लिए हुए आनंद के साथ गाती हुई और नाचती हुई साउल राजा के स्वागत में निकली। और वे क्या गा रहे थे? और वे स्त्रियां नाचते हुए एक दूसरे दूसरे के साथ यह गाती गई कि साउल ने तो हजारों को परंतु दाऊद ने लाखों को मारा है। हालेलुया। दाऊद की तारीफ में लोग गाना गा रहे थे। साउल से भी ज्यादा तारीफ, सम्मान, प्रशंसा दाऊद को मिली। हालेलुया। वही साउल जिसने दाऊद को अपमानित किया था, उसके सामने उसके देखते प्रभु ने दाऊद की तारीफ करवाई, प्रशंसा करवाई। जिन लोगों ने आपका अपमान किया है, आपको नीचा गिरा है, उन्हीं लोगों के देखते प्रभु आपको उठाएगा। अगर विश्वास करते हो तो कहिए आमीन, क्योंकि हमारा परमेश्वर तिरस्कार को तारीफ में, अनादर को आदर में बदलने वाला परमेश्वर है। हालेलुया। प्यारो, आज एक लड़की की गवाही हम आपको देना चाहते हैं, कैसे प्रभु ने उसके जीवन में जो उसका अपमान अनादर हुआ था उसको आदर में बदला। इस जो लड़की थी उसका नाम है एलिनोर, और इसके जीवन के विषय में प्यारो हम आपको बताना चाहते हैं। एलिनोर का जन्म 1946 में वॉशिंगटन में हुआ था, और जब ये लड़की सिर्फ 5 साल की थी, आप ये उनका फोटो देख सकते हो, सिर्फ 5 साल की, तब उसे पोलियो का अटैक हुआ, और पोलियो के कारण, पोलियो के अटैक के कारण उनको हॉस्पिटलाइज किया गया। 2, 5, 6 दिन नहीं, एक वीक तक नहीं, 7-7 महीने तक ये लड़की एलिनोर हॉस्पिटलाइज रही। प्यारो, हॉस्पिटल में उनको एडमिट रखा गया 7-7 महीनों के लिए। और जब उनकी ट्रीटमेंट हुई, 7 महीने तक उनको एडमिट किया गया। डॉक्टर ने डायग्नोस किया उनको एक नहीं दो दो किस्म के पोल-, पोलियो है, और पोलियो के कारण उनका शरीर पैरालाइज्ड हो गया, लकवा मार गया। और जब ये हॉस्पिटल से बाहर आई तब की उनकी ये तस्वीर है, पूरी तरह से लाचार, पूरी तरह से बेबस।
उनको चलने के लिए भी किसी के सहारे की जरूरत पड़ती थी प्यारो। कमर से नीचे तक लेग ब्रेसिस पहने, पहने हुए थे। लकवा या तो पैरालाइज जिसको होता है उनके लिए जो स्पेस, स्पेशल बूट होते हैं वो उनको पहनने पड़ते थे। बैसाखी के सहारे, दीवार के सहारे वो चल रही थी, खुद वो चल नहीं पा रही थी। एलिनोर का ये बचपन था प्यारो। लेकिन यही एलिनोर को जब वे 12 साल की थी, प्रभु ने उसके साथ बात की। एक चाइनीज पास्टर उनके चर्च में आए हुए थे और चाइनीज पास्टर में पास्टर ने उस दिन को सबके साथ बात की। जितने भी लोग उनके चर्च में थे उनको मिशनरी बनने का न्योता दी, दिया, आह्वान दिया, अगर आप में से कोई चाहता है कि मैं प्रभु की सेवकाई करूं, आप आगे आइए। और पूरे चर्च में से किसी ने भी रिस्पॉन्ड नहीं किया, कोई भी आगे नहीं आया सिवाय एक लड़की के, और वो थी एलिनोर। कोई नहीं गया आगे, सिर्फ एलिनोर थी जो बैसाखी के सहारे अपने जो स्पेशल बूट उन्होंने पहने हुए थे उसको संभालते हुए धीरे धीरे करके आगे गई और आगे जाकर बोला वो चाइनीज पास्टर को, मैं मेरा जीवन प्रभु के इस्तेमाल के लिए दे रही हूं। जब वे आगे जा रहे थे एलिनोर, लोग हंस रहे थे, अंदर अंदर बातें कर रहे थे, ये क्या करेगी, उसको खुद किसी के सहारे की जरूरत है, ये क्या दूसरों को सहारा देगी। एलिनोर का अपमान, अनादर किया गया, लेकिन वो दृढ़ निश्चय थी, जैसी भी हो मैं प्रभु के लिए इस्तेमाल में आऊंगी। उन्होंने अपना जीवन परमेश्वर की सेवकाई के लिए गया दिया। जब ये सभा चर्च सर्विस खत्म हुई, एक व्यक्ति वो चाइनीज पास्टर के पास गए सॉरी कहने के लिए। उन्होंने सॉरी कहते हुए कहा, हमें माफ कीजिए, हमारे चर्च में से कोई आगे नहीं आया, एक ही लड़की आगे आई और वो भी पैरालाइज्ड है, वो भी लकवे से पीड़ित है, हमें क्षमा करें। वो भी उनको शर्म महसूस होती थी एलिनोर के ऊपर, ये क्या करेगी। उनको लग रहा था एलिनोर आगे आई उससे जैसे उनका अपमान हो गया। लेकिन चाइनीज पास्टर ने कहा, प्रभु के लिए जो भी हो, जैसा भी हो, वो उनकी कमजोरी में उनकी सामर्थ को परिपूर्ण करता है। एलिनोर का प्रभु इस्तेमाल करेगा। एलिनोर ने बाइबल कॉलेज की प्यारो, और आप ये फोटो देख रहे हैं, उनकी बाइबल कॉलेज के समय का ये फोटो है। सब लोगों के बीच आपको दिखाई देगी कोने में ब्लू कलर का सर्कल हमने बनाया है। सबसे छोटी एलिनोर की एलिनोर थी। लकवे के कारण, पैरालाइज के कारण, पोलियो के कारण उनकी हाइट भी ठीक से बढ़ नहीं पाई, पाई थी। उनका कद काफी छोटा था। लेकिन यही एलिनोर ने बाइबल कॉलेज की, और जब इनकी बाइबल कॉलेज खत्म हुई, उनको कहाँ भेजना मिशनरी के रूप में, उस बात को लेकर बोर्ड के सदस्य भी कंफ्यूजन में थे। उनको कॉन्फिडेंस नहीं था कि एलिनोर को हम कहाँ भेजे।
और आखिर में एलिनोर एक जगह जाने के लिए तैयार हुई। वो वो जगह थी इंडोनेशिया, इंडोनेशिया में पापुआ करके जगह। वहाँ के जो ट्राइबल लोग थे, वहाँ के जो लोग थे, उनके बीच जाकर एलिनोर ने तय किया कि मैं परमेश्वर की सेवकाई करूंगी। और ये वो लोग हैं प्यारो। 1974 में एलिनोर वहां पर गई और किमियाल करके वो जो जाति थी उनके बीच एलिनोर ने परमेश्वर की सेवकाई शुरू की। और एलिनोर जब वहां पर गई, उन्हें आश्चर्य हुआ वहां के लोगों की हाइट उनकी जितनी ही थी, क्योंकि वहां के कई लोग एलिनोर के समान पैरों की तकलीफ से पीड़ित थे। वो वो जो लोग वहां के किमियाल लोग थे, उनकी हाइट भी एलिनोर से मिलती थी। वो जान गए कि प्रभु ने मुझे यही जगह के लिए चुना है। मैंने जो भी झेला, आज जो भी परिस्थिति में हूँ, मेरी हाइट कम है, पैर पैरों में तकलीफ है, लेकिन सब कुछ प्रभु प्रभु की योजना में है। प्रभु ने इन लोगों के लिए मुझे चुना है। एलिनोर में एलिनोर ने वहां प्रभु का काम शुरू किया। वो लोगों के लिए परमेश्वर के वचनों का ट्रांसलेशन कर रही थी। आप ये स्लाइड देख रहे हो। उन्होंने परमेश्वर के वचनों का ट्रांसलेशन शुरू किया। वो लोगों को पढ़ाती थी और वहीं वहां पर कोई डॉक्टर नहीं था, इवन नर्स भी नहीं थी, तो वहां के लोगों का इलाज भी एलिनोर ही करती थी। और एलिनोर को वहां के लोग इस प्रकार से उठाकर एक जगह से दूसरी जगह ले जाते थे, क्योंकि वो पहाड़ी इलाका था, वो खुद चल नहीं पा रहे थे, और इसलिए बैसाखी के सहारे इस प्रकार से लोग उनको एक जगह से दूसरी जगह लेकर जाते थे। और वो लोग उनको कौन से नाम से बुलाते थे आपको पता है? वो लोग उनको बैड लेग्स वुमन करके पुकारते थे। और एलिनोर ने एक बार उनको पूछा कि आप बैड लेग बैड लेग्स, खराब पैर कहकर मुझे अपमानित कर रहे हो? उन लोगों ने कहा नहीं, एक्चुअल में सही मायने में तो आपके ये जो खराब पैर है, बैड लेग्स है, वो हमारे हमारे लिए आशीष का कारण बने हैं। एलिनोर आश्चर्यचकित हो गई, भाई मेरे बैड लेग्स, मेरे खराब पैर आपके लिए कैसे आशीष का कारण बन सकते हैं? किमियाल जाति के लोगों ने उनसे कहा, पहले हम में से काफी लोग आपके समान पैरों की तकलीफ से पीड़ित थे और हमें लगता था कि हम शापित हैं, इसके साप के कारण ही हमारे पैर की यह अवस्था है। लेकिन जब हमने आपको देखा और प्रभु जिस प्रकार से आपका इस्तेमाल करता था वो हमने देखा, तब हमें लगा अगर आपके पैर जिसमें तकलीफ है फिर भी प्रभु आपको प्यार करता है, आपका इस्तेमाल करता है, आप शापित नहीं हो, तो हमारे पैर में भी तकलीफ जो है उसके कारण हम भी शापित नहीं है। प्रभु आपसे प्यार करता है, आप आशीषित हो, हम भी आशीषित है। हालेलुया।
वो लोग और उनको बताते हुए कहने लगे, आपकी जो हाइट है बस वही हाइट के हम हैं, हमें लगता है जैसे आप हम में से ही एक हो। प्यारो, ये एलिनोर के बेड लेग्स, खराब पैर, वो किमियाल जाति के लोगों के लिए प्रभु के प्रेम का संदेश ले जाने के लिए सहाय, सहाय, सहायक हुए। हालेलुया। वही पैर जिसके कारण उनका तिरस्कार किया गया था, वही पैर जिसके कारण उनकी मजाक उड़ाई गई थी, वही पैर जिसको देखकर लोग उन, उनके सामने मुंह बिगाड़ कर बोल रहे थे कि ये क्या करेगी, ये कुछ नहीं कर पाएगी, वही पैर ये पूरी जाति के किमियाल के लोगों के लिए आशीष का कारण बने। वो जान पाए कि हम शापित नहीं है। एलिनोर ऐसे पैरों के साथ आशीषित है, हम भी आशीषित है। हालेलुया। प्यारों, कुछ समय के लिए एलिनोर अपने देश में आई थी, लेकिन 2010 में वो फिर से वहां पर गई, क्योंकि न्यू टेस्टामेंट जो कीमियाल भाषा में बनाया गया था उसका डेडिकेशन था। और जब वे वहां पर गए एलिनोर, तब की इस तस्वीर को आप देखें प्यारो, वहां के लोग आनंद के साथ जैसे ही वो प्लेन से उतरे, उनका स्वागत कर रहे हैं, उनको भेंट भेंट रहे, उनको हग कर रहे प्यारो, और वे बहुत ही खुश थे प्यारो एलिनोर को देखकर। प्यारो, एलिनोर जब वहां पर काफी टाइम के बाद गई, वहां के लोग पूरी रीति से बदल चुके थे। हमने शुरुआत में कुछ पिक्चर आपको बताए, उनको ढंग से कपड़े कैसे पहनने वो भी पता नहीं था अब, लेकिन आप अभी देखिए पूरी रीति से वो बदल गए। जब एलिनोर वहां पर फिर से जब गई, तब वहां पर चर्च थे, तब वहां पर वहीं के वहीं के लोगों में से, कीमियाल लोगों में से ही पास्टर्स खड़े हुए थे जो वहां पर सेवकाई कर रहे थे। हालेलुया। वो एकदम अच्छे कपड़े पहने हुए थे, एकदम अच्छे लोगों के समान। अब कोई भी उनको नहीं बोल सकता था कि ये ट्राइबल लोग हैं। कोई भी उनको, पहले की जो तस्वीर थी वो पूरी बदल चुकी थी। एक लेडी खराब पैरों के साथ वहां पर गई और उसके द्वारा, हालेलुया, कि एलिनोर अपने जीवन के विषय में कहती है कि प्रभु ने ये वचन मेरे जीवन में पूरा किया, मेरा अनुग्रह तेरे लिए बहुत है, क्योंकि मेरी सामर्थ्य निर्बलता में सिद्ध होती है। हालेलुया। सत्रह साल एलिनोर ने वहां पर सेवकाई की प्यारो, इंडोनेशिया में कीमिया लोगों के बीच, और पूरी जाति को, पूरे लोग जुट को उन्होंने बदल दिया। किस लड़की ने? जो लड़की के पैर खराब होने के कारण उसको तिरस्कृत किया गया, अपमानित किया गया, जिसका अनादर किया गया, जिसके पीछे लोग बोले ये कुछ नहीं कर सकती, वही लड़की के द्वारा पूरी जाति को, लोग जुट को प्रभु ने बदल दिया, सम्मानित किया वो लड़की को। वो जब वहां गए, लोग उसके लिए आनंद मना रहे थे।
तिरस्कार को प्रभु ने तारीफ में बदल दिया, अनादर को आदर में बदल दिया। वो प्रभु आपके साथ है प्यारो, वो आपके अनादर को आदर में और तिरस्कार को तारीफ में बदल देगा। आज उसके ऊपर विश्वास करें। जब हम सेवकाई में आए प्यारो, कई लोगों ने हमारा भी अनादर किया, अलग अलग प्रकार के ऐसे स्टेटमेंट दिया दिए, दिए कि हम निराश होकर बैठ जाए और सेवकाई छोड़ दे। कई लोगों ने कहा ये लड़के निकल पड़े, ये कुछ नहीं कर पाएंगे, थोड़े दिनों में ये सब बंद हो जाएगा। कई लोगों ने हमसे कहा ये सेवा सेवा तो ठीक है, खाओगे क्या, खाना कहाँ से लाओगे, कौन खिलाएगा आपके परिवार को। काफी लोगों ने अनादर किया, अपमानित किया, ऐसे स्टेटमेंट दिए। अगर उसके ऊपर हम जाते तो सेवा और सब कुछ बाजू पर रख देते, लेकिन प्रभु की दया से प्रभु ने हमें दृढ़ रखा। उनका हमने नहीं सुना, उनका सुनकर हम निराश होकर बैठ नहीं गए। प्रभु का धन्यवाद हो। आज 20 साल हुए, 20 साल से प्रभु उसकी महिमा के लिए हमारा इस्तेमाल कर रहा है। क्यों? क्योंकि लोगों के लोगों की बातों को सुनकर, उनके अनादर के और तिरस्कार के शब्दों को सुनकर हम बैठ नहीं गए। क्या आप वो लोग हो जो आपका जब अपमान होता है, जब आपका तिरस्कार होता है, जब आप आपका आपका अपमान किया जाता है, तब निराश होकर बैठ जाते हो प्यारो? आइए आज खड़े हो जाए, कहिए प्रभु से, प्रभु तू मुझे क्षमा कर, मैंने लोगों की बातों को सुना। दाऊद ने लोगों की बातों को नहीं सुना, उसके पापा ने उसका अनादर किया, भाइयों ने, साउल ने, लेकिन दाऊद ने किसी की नहीं सुनी। वो दृढ़ रहा कि मेरा परमेश्वर मुझे विजयवंत बनाएगा, वो मुझे उठाएगा, वो तिरस्कार से तारीफ तक मुझे ले जाएगा। आइए आज खड़े हो जाए। किसी भी प्रकार का अपमान आपका किया गया हो प्यारो, आए प्रभु को कहे, प्रभु मेरा ये प्रकार से अपमान हुआ है, उसके कारण मैं दुखी हूं, लेकिन आज उससे मैं बाजू पर रखना चाहता हूं। ऐसे कई स्टेटमेंट आपके विरुद्ध बोले गए होंगे जो आपको आज भी कांटों की तरह चुभते हैं। आज आज भी वो स्टेटमेंट के कारण आप पीछे हट जाते हो। आइए आज उसे भुला दे, मिटा दे और कहे प्रभु से, प्रभु उस स्टेटमेंट की हर एक नकारात्मक असरों को मैं मिटाता हूं यीशु मसीह के नाम से, उसे मैं नकार देता हूं। प्रभु तू मुझे उठाएगा, तू मुझे सम्मानित करेगा। लोग भले मेरा तिरस्कार करे, मैं उनकी नहीं, मैं आपकी सुनने वाला बन, बनना चाहता हूं। आइए आज प्रभु से कहे, प्रभु मैं दाऊद के समान तिरस्कार जब मेरा हो, जब मेरा अनादर हो, मैं निराश नहीं होऊंगा, मैं दृढ़ता से खड़ा रहूंगा। अगर आपकी, आपका ये डिसीजन है, आपका ये दृढ़ निश्चय है, प्रभु जरूर आपको विजय दिलाएगा। तिरस्कार से तारीफ तक, अनादर से आदर तक, अपमान से सम्मान तक ले जाएगा। हालेलुया। आइए दुआ में जाए, परमेश्वर की सहायता मांगे, प्रभु के चरणों में जाए, प्रभु से कहे, प्रभु आज तू मुझे बल दे, ताकि लोगों ने जो मेरा अपमान किया है, ऐसे स्टेटमेंट जो मेरे विरुद्ध कहे गए हैं, ऐसी बातें जो मुझे निराश करती है, कमजोर करती है, गिरा देती है, वो सबको मैं भुलाकर बाजू पर रख दूं प्रभु, और आज दृढ़ता से मैं आगे बढ़ूं प्रभु, ताकि मैं तिरस्कार के बदले तारीफ, अनादर के बदले आदर, अपमान के बदले सम्मान को देख पाऊं। आइए हम दुआ में जाए। प्रभु मैं प्रार्थना करता हूं यीशु मसीह के नाम से, जितने भी लोग आज हमसे जुड़े हैं, कहीं पर भी उनका तिरस्कार किया गया, अपमा-, अपमानित किया गया है, अनादर किया गया है, कई ऐसी बातें उनके विरुद्ध बोली गई है जो आज भी उनको पीड़ा देती है प्रभु, आज भी उसके कारण वो पीछे हट गए हैं प्रभु। आज मैं प्रार्थना करता हूँ वो सारी बातों की असरों को, वो सारे अनुभव और उस सारे स्टेटमेंट की नकारात्मक असर को इन हर एक लोगों के जीवन के ऊपर से यीशु मसीह के नाम से तोड़ दी, तोड़ दी जाए। यीशु मसीह के सामर्थ्य नाम में, यीशु मसीह के सामर्थ्य नाम में ये लोग मुक्त हो जाए। उस नकारात्मक अनुभव के कारण वो बैठ न जाए, निराश न हो जाए, लेकिन खड़े हो जाए दाऊद के समान, एलिनोर के समान प्रभु जी, और आपकी महिमा के लिए आगे बढ़े और विजयवंत हो पाए परमेश्वर। यीशु मसीह के नाम से अनुग्रह दीजिए, आप उनको चट्टान जैसा बनाए ताकि उनके विरुद्ध चाहे कुछ भी कहा जाए, उनको गिरा जाए, अपमानित किया जाए, कुछ भी किया जाए, वो पीछे हटने वाले न बने प्रभु, विजयवंत बने प्रभु। वो अपने जीवन में तिरस्कार को तारीफ में, अनादर को आदर में, अपमान को सम्मान में बदलता हुआ देखे। यीशु मसीह के नाम से हमारी दुआ है, आप कबूल करिए प्यारे पिता, आमीन और आमीन। प्रभु आप सभी को आशीषित करे प्यारो। आपने इस बातों के द्वारा कुछ सीखा है, उसको भूलिएगा नहीं, याद रखिए, और प्रभु जरूर आपको विजयवंत बनाएंगे। हालेलुया। प्रभु आप सभी को आशीषित करे। Thank you.